एक्जेम्पल नुबर 5 वेल्ट मैं सागे सी चप्टर नुमर 7 इसका फॉस्ट पार्ट है y is supposed to sin inverse 2x upon 1 plus x square इसका मुझे डिफेंशल करना है तो सबसे परेंशल है तो इसके रिलेटेट फांगला है d by dx of sin inverse x 1 upon 2 1 minus x square अब यहां पर एक्स होता जो प्रॉब्लम किये नहीं बट यहां एक्स तो है नहीं यहां पर लिखाओ है 2x upon 1 plus x square इसके लिए को स्प्रिणोमेट्री के फांगले हैं वह आपको इलाज होने चाहिए जैसे sin 2a equals 2 होता है 2 10a upon 1 plus 10a square अब आप इसके compare करो कि अगर एक सी जगह 10 होता तो यह फांगला बहुत जल्दी से जाबा लग जाता और साइन इनवर्स और साइन बट जाता तो मैं क्योंना इसको एक सी जगह 10 फीटा लाट कर लाता हूं फांगला मैंने ए में लिखा है यह थीटा लाट किया कोई करने करता तो आप सिंपोस्तों तैन थीटा लें जापने तो ऐसी कंदीशन के अंदर जो सिचुएशन में जो क्या बाते की हो देखो साइन इनमर्स दिख् Unit 2 एंतर अपाउं 1 गॉम्न प्लाइच ए यह 10 स्क्रीटर भागता सी द्रीटा एक सिलन इसके सब्सक्राइब तो थिटा किसके हो गया हो जाएगा यह साइन फ़र्मुले फड़े याद हो साइन इन और साइन दोनों हड़ जाएंगे यह तो आजाएगा यह तो थिटा वापस थिटा की बैदुर रखने पड़ेगी तो तो रिक्सेण के लिगा तो यहां कि लिटा किस्त creat का होता है कि आन सवर्म ऑपड़ेगी इन हो डोनों कि आउं तो तो तेन इन इन उसके हो जाएगा, 2 tan inverse x, अब इसकाो रेंचिन रएंट, x के respect में, जो dy upon dx इते उतुतू तो constant बढ़ा है, और d by dx of, यह tan inverse x, two constant है, tan inverse x का रेंचिन रएंट, यह एसका answer होगा है, बस इसमेहले फ़हूरे यार रखें, तो को इसी भी इचिती भी, अब सेकेंड पार्ट देखें, वाई इसमोज तो sin inverse root x, root cos x, यहाँ पर आपको formula यहाँ परना है, sin inverse x का differential होता है, 1 upon root 1 minus x square, एक काम आएगा, differentiation of cos x, यह होता है, minus का sin x, एक और यहाँ रखें हो, d by dx of root x, यह 1 upon 2 root x, यह x को और n अपर रखें, करोगे तो भी एक ही मांदर, अब यहाँ पर differential करने के लिए, d by dx के से, is equals to d by dx of sin inverse of root, यह cos x, अब compare तरो, sin inverse x का formula मतों पता है, वो होता है, 1 upon root 1 minus x square, यहाँ आपर देखो, sin inverse, इस पूरी value को 1 में x मान लो, कहीं कुछ लिखने के जोत नहीं है, इसको आप 1 में x मान लो, तो यह क्या होना चाहिए, अगर यह सिर्फ x माना है, तो उसके formula के according क्या होना चाहिए, 1 upon root 1 minus x square होना चाहिए, x किसको माना था, वह सिर्फ यहाँ पर लिखो, अब तो याद लखो, जिसको आपने x माना है, उसके differential से multiply करना पढ़ना, यहाँ आपने x की तरह यूज किसको क्या दा, root cos x को न, root cos x को लिख दिया, मैंने x दे गए, और जिसको x की तरह यूज किया है, यह जिसको मन में आपने x माना है, उसके differential जर्चे मन रिखाए, जिसको 1 upon root 1 minus, यह root और इसको रोन माट जाएंगे, सरफ cos x रहेगा, into, अब इसको न, x की पर end लगा लोगा हो बढ़ी दिया हो, मिसा के लिख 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 जो root x का differential कितना होता है, 1 upon 2 root x होता है, तो इसको अना cos x को मन में आपने x माना है, तो root x था, 1 upon 2 root x, x की ज़िएगा पर यह कौन था, cos x, तो उसके differential से multiply हो, then, अब यह चीज़ें तो इसमें को सोना नहीं है, as it is, 2 आगे आ जाएगा, यह root 1 minus cos x और यह root of cos x, as it is, cos x के लिखना होता है, minus sin x, तो final answer, minus sin x upon 2 रहेगा, और root 1 minus, cos x एक और रूट लगा दो, cos x, आप चाहदो, दोने मों कामन रूट भी बना सकते हो, यह इसका answer हो, थोड़ा सा केरफुली, step two step चलते हो, easy question है, थर्ड पार्ट इसका, why is close to, root, cos inverse root x है, cos inverse नहीं है, cos inverse, cot, cos inverse root x, root के अंदर है, तो सबसे कहले था, dy upon dx, dy dx और, square root और, cot inverse, यह यह यूस्ट तो formula है, वो कौन-कौन से होगे, d by dx of root x, इसले question में लिखा है, मैंने, one upon two root x, एक आपके case में होगा, d by dx of cot inverse x, यह बता है, minus one upon one plus x square, इस formula को फोकस करेंगे हैं यहापर, तो सबसे कहले देखो, root x, यह अंदर वाली पूरी value को मन में x मानों, यह कहीं नहीं लिखेंगे, सर्फ इसको मन में x मानों, तो root x का में लिखाया, one upon two root x, one upon two root, और अंदर वाली value, cot inverse root x, जो भी जिसको भी x माना था न, उसके differential से, हमें multiply करना पढ़े हैं, जो भी जिसको भी x माना उसके differential से, multiply करना होता है, अग, one upon two root, यह हो गया, cot inverse root x, यहां पर हो, cot inverse, इस मन में इसको x मान लो, तो formula, cot inverse x था है, cot inverse x था होगा, minus one upon one plus x, इसको है, अब आग इसमें x जिए पर रूट x है, root x हो मन में x मान लो, कहीं लिखना दिया, सिर्किस root x को मन में x मान लो, यह हो जाएगा, minus one upon one plus x square, जो भी x जाएगा था, बस्ता, square, और जिसको भी मन में x मान लो, किसको मान लो, तो, उसके differential से मुझे ले, यह हो जाएगा, और one upon two root, यहां court inverse से जान रखें, root x into, यह minus one upon one plus, root x का इसको खाली x हो जाएगा, और root x का उड़ेगा one upon two root x, अब थोड़ा सा rearrange करने इसको, तो, minus से उपर, minus one upon, यह two to the four हो जाएगा, और root का, court inverse root x, और एक root और है, यह वाला x, और यह वाला है, one plus x, यह इसका answer हो जाएगा, अच्छा कोशन है, बस थोड़ा सा start to इसका चलते हैं, इसमें, fourth part, y is supposed to tan inverse 3x minus x2 upon one minus 3x इसमें, इसमें एक चीज़ार याद रखेंगा, यह वाला हो जाएगा, यह वाला हो जाएगा, यह तो याद रखेंगा, डिफेंक्शल of tan inverse x, यह कितना होता है, one upon one plus x square, एक चीज़ा है, कि tan 3 theta is supposed to 3 tan theta minus tan cube theta upon one minus 3 tan square theta, यह तो आपको याद रखेंगे, अब compare करो, यह इस value को और इसको compare करो, x की जगे अगर 10 theta हो जाएगे, तो 10 3 theta का फनुड़ा बढ़ने में कोई देव नहीं लेगेगी, ऐसे condition में, let x equals to 10 theta, तो में पास आजाएगा, y equals 2, बहुत अच्छा पोशन है, 3 tan theta minus tan cube theta upon one minus three, 10 square theta, ऐसा करने से benefits होंगे, वो देखो, 10 inverse, इसको क्या लिख सकते हैं, 10, 3 theta, 10 inverse 10 दोनों भढ़ जाएगे, सर्फ 3 theta आजाएगा, अब theta की जो बैजी जो एजना, वो यहां करा हम जे रहेगी, 10 inverse x equals to 3, तो इसमें theta ची देखे लिखेंगे, 3, 10 inverse x, अब करें इसका देटेंश, dy upon dx equals to 3, and d by dx are your data, 10 inverse x, 3 into 10 inverse x का देटेंश, 1 upon 1 plus x इसका देटेंश, इसका अच्छा कोशन हैं, बस में फॉर्मले याद हो, तो पुछ आज़ा पब्र नहीं है, एक चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें, राइक करें, दोस्तों बताएं, ग्रूप्स में भी बेज़ें, शेयर करते वे, ताकि उन तक भी ये वीडियो सब्सकें, और उनको भी बेनफित दर सकें, थैंक्यू पर बाचिंग, आप देकरस्ट